Vlog चैनल को जाके सब्सक्राइब करें, उसका लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में।
डिस्क्रिप्शन में।
उस पर आपको बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे देखने को व्लॉग्स मिलेंगे।
अवन्या, जो कि काफ़ी बड़ी एसयूवी होने वाली है। अवन्या का जो ये ऑल ओवर डिज़ाइन है एक्सटीरियर का, इसको देख करके जल्द इसके सेगमेंट के बारे में पता लगा पाना या कुछ भी कहना थोड़ी जल्दबाजी होगी।
अस्सलाम वालेकुम, हेलो।
नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल और हेलो। आई होप आप लोग ठीक ठाक हैं और हम बिल्कुल मज़े में हैं। आज एक एक और कार का reaction लेके आ गए टाटा वाले। मतलब मैं इम्प्रेस हूँ काफ़ी कि मतलब एक तो इस बात से मैं काफ़ी मतलब इम्प्रेस हूँ कि वो India की कार है और टोटली India में बनती है और हर कुछ टाइम बाद एक कार अनाउंस होती है, कॉन्सेप्ट अनाउंस होता है और ईवीज़ की तरफ बहुत रुझान मतलब ध्यान है इनका।
और हर कुछ टाइम बाद उनकी नई कार आती है। हम्म
और India में ऑलरेडी काफ़ी सारी ईवीज़ हैं और सुनने में आ रहा है चार्जिंग स्टेशंस भी जल्दी जल्दी लग रहे हैं वहाँ पर। सो एक अच्छी बात है। टाटा अवेनिया एक नई कार जो कि जिसकी हाइलाइट्स बेसिकली जो टाटा वालों ने अभी इसकी एक वीडियो निकाली है। अब ये कार आनी है या बल्कि आनी है, अपकमिंग टाटा एसयूवी। तो जो चैनल है, चैनल का नाम है OkCar 247। चैनल का नाम, वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में।
जाके उसे फॉलो करो। ये वीडियो देखने के बाद करेंगे हम आपसे डिस्कशन। Stay with us.
अवेनिया प्यारी कार है।
अंदर से देखिए
हाँ,
स्पेशियस थी यार,
टेस्ला से मिलती हुई लगती है मुझे।
लो भाई, टाटा मोटर्स की तरफ से एक और बड़ी अपडेट सामने आ गई
देखो
हम्म,
है। अभी टाटा कर्व को अनवील किया गया था और ये भी कह दिया गया था कि आने वाले 24 महीनों में इसको डीलरशिप पर पहुंचाना शुरू कर दिया जाएगा। अब टाटा मोटर्स ने अपनी एक और नई इलेक्ट्रिक कॉन्सेप्ट कार से पर्दा उठा दिया है, जिसको अवन्या नाम दिया गया है।
अवन्या
इसका इंग्लिश में मीनिंग होता है इनोवेशन, जिसको 2025 में लॉन्च किया जाएगा। इसके बारे में जो भी जानकारियां निकल करके सामने आई हैं, आइए इस वीडियो में हम आपको सब बता देते हैं।
2025।
OkCar 24/7 यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। टाटा की जो ये अवन्या है, एक डेडिकेटेड इलेक्ट्रिक कार प्लेटफॉर्म पर बेस्ड है, जनरेशन 3 है। इससे पहले जो कर्व आई थी वो जनरेशन 2 पर थी। यहाँ पर इसमें आपको काफ़ी स्पेस मिलने वाला है। ईवी
ओहो,
अंदर देखो,
स्पेसिफिक प्लेटफॉर्म पर बनी होने की वजह से इस गाड़ी में आपको अच्छा खासा केबिन स्पेस देखने को मिल जाएगा। टाटा अवन्या की जो ऑल ओवर लेंथ है वो 4.3 मीटर है, जो कि Hyundai Creta की बराबर है। इसका व्हील बेस भी काफी बड़ा है, जिसकी वजह से आपको इसके केबिन में काफी ज्यादा स्पेस देखने को मिल जाएगा। जनरेशन 3 प्लेटफॉर्म पर बनी इस गाड़ी की जो रेंज है वो 500 से 550 किलोमीटर तक क्लेम की जा रही है।
नाइस, ये अच्छा।
और जो जनरेशन 3 प्लेटफॉर्म की बात की जा रही है बार बार, ये एक स्केलेबल प्लेटफॉर्म है, यानी कि इस पर अलग अलग साइज की कारों को भी लाया जाएगा, जो कि ज्यादा रेंज देंगी, दिखने में अच्छी होंगी, फ्यूचरिस्टिक फीचर्स के साथ आएंगी, जैसे ADAS फीचर्स भी मिल जाएगा और अलग connected car technology, fast charging और भी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो यहाँ पर आपको मिलने जा रही हैं।
इसमें आपको कई और शेप की गाड़ियां भी आने वाले समय में देखने को मिलेंगी।
नाइस।
आने वाले छह साल का प्लान तैयार है जिसमें आपको अलग-अलग शेप में, अलग-अलग सेगमेंट में आपको इलेक्ट्रिक कार्स देखने को मिल जाएंगी टाटा मोटर्स की तरफ से।
हम्म।
फिलहाल दो कॉन्सेप्ट कार से पर्दा उठ चुका है, जिसमें कि एक है जनरेशन टू प्लेटफॉर्म पर बेस्ड कर्व और ये दूसरी
कर्व
थ्री।
जनरेशन थ्री प्लेटफॉर्म पर आने वाली अवन्या, जो कि काफ़ी बड़ी एसयूवी होने वाली है।
अवन्या।
अवन्या का जो ये ऑल ओवर डिज़ाइन है एक्सटीरियर का, इसको देख करके जल्द इसके सेगमेंट के बारे में पता लगा पाना या कुछ भी कहना थोड़ी जल्दबाजी होगी, लेकिन जो इसके चौड़े स्पोर्टी स्टांस हैं, नीचे पतली रूफ लाइन है और एक तगड़ा ग्राउंड क्लियरेंस है, इसको देख करके ये अर्बन एसयूवी कार जैसी लगती है, तो यहाँ पर आप इसको एसयूवी मानकर ही चलें।
हम्म।
बात करें फ्रंट की, तो यहाँ पर आपको फ्रंट में एलईडी लाइट स्ट्रिप दी हुई है जो कि इसके
ये मजे की
हम्म।
नए लोगों से जुड़ती हुई आती है। जो यहाँ पर एलईडी का शेप दिया हुआ है वो काफ़ी स्लीक सा दिया हुआ है। उसके नीचे आपको ग्रिल दी हुई है जहाँ पर आपको एलईडी लाइट्स देखने को मिल जा रही हैं, जो कि कार के दूसरे सिरे तक फैली हुई है।
ग्रिल में लाइट जाती ये।
इस लाइट स्ट्रिप के बीच में टी सिंबल दिखाई दे रहा है जो कि टाटा का लोगो है, जिसको टी शेप को थोड़ा सा स्ट्रेच कर दिया गया है।
हाँ।
पीछे की तरफ जो टेल लाइट है उसको स्पॉइलर वाला फील दिया गया है, इससे ये ज़्यादा एरोडायनामिक लग रही है। इसमें ड्राइवर सीट के लिए स्वाइवल फंक्शन भी दिया हुआ है।
अच्छा, दरवाजे किस तरह खुलते हैं?
अवन्या कॉन्सेप्ट के इंटीरियर में जो चीज़ें सबसे ज़्यादा नोटिस होने वाली हैं वो है इसका डिजिटल ड्राइवर डिस्प्ले, जिसे स्टीयरिंग व्हील पर ही पोजीशन किया
ओ
हम्म।
हुआ है। और से देखने में पता चलता है कि इसमें ऊपर की तरफ एक स्लिम विंड स्क्रीन डिस्प्ले भी दी गई है। इसके अलावा ए पिलर पर लगी डिस्प्ले में रियर व्यू कैमरा आउटपुट मिल जाता है।
देखो आगे से मिल रहा है।
अवन्या की सभी चारों सीटों में आपको हेडरेस्ट पर अलग-अलग साउंड बार इंटीग्रेटेड दिया गया है। इसके केबन में सस्टेनेबल मटेरियल का इस्तेमाल हुआ है, जिससे ये और भी ज़्यादा प्रीमियम फील देती है। अब ये साउंड बार जो इंटीग्रेटेड है ये कितनी ज़्यादा प्रैक्टिकल हो सकती है ये तो बस यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा।
हम्म
अभी ये थोड़ा अलग लग रही है। जो इसका इंटीरियर है उसमें आपको बेज और ब्राउन थीम दी गई है।
हम्म।
केबिन को ज़्यादा प्रीमियम फील देने के लिए इसमें एरोमेटिक डिस्पेंसर भी दिया हुआ है। यहाँ पर आपने इसकी एक्सटीरियर की कुछ पिक्चर्स देखी जहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव लुक के साथ आ रही है।
अंदर देखा था, एक छोटी सी चीज थी।
साइड प्रोफाइल भी इसकी काफ़ी वाइड है। इसके अलावा इसमें जो अलॉय व्हील्स अभी दिखाए जा रहे हैं ये अभी तक के सबसे नए हैं।
हम्म।
यहाँ पर कोई भी डोर हैंडल नहीं है। हो सकता है कोई सेंसर दिए हों जिससे डोर ऑटोमेटिक ओपन होते हों।
हम्म
फिलहाल ये कॉन्सेप्ट मॉडल है तो कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फ्यूचरिस्टिक फीचर्स मिल जाएंगे। बात करें प्राइसेस की तो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो इस गाड़ी के बारे में अभी सामने नहीं आई है, लेकिन अगर 90% तक ये गाड़ी इस तरीके से रहती है और इतना लग्जरी चीज़ें इसके अंदर आपको मिल जाती हैं तो आप अपना बजट 25 लाख रुपए से ऊपर का लेकर के चलें इस गाड़ी को बाय करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो कोना आती है या फिर जेड एस ई वी आती है तो ये भी 25 से 30 लाख रुपए के बजट सेगमेंट में ही भारत में आती हैं और अभी भारत में कंपटीशन बढ़ने वाला है, तो आने वाले समय में ईवीज में भी कंपटीशन बढ़ेगा, तब प्राइसेस हो सकता है थोड़े कम हो जाएं, लेकिन फिलहाल जो प्राइसेस चल रहे हैं उसके
यार बिल्कुल ठीक है यार। देखो अंदर कैमरा।
हम्म कैमरा नहीं था वो।
हिसाब से इसका आप बजट सेगमेंट 25 लाख
ये
वॉइस
साउंड बार।
रुपए तक मान करके चलें।
हम्म।
कि सो टाटा कभी भी हमें डिसअपॉइंट नहीं करता।
अच्छा, पहले जो थी वो जनरेशन टू कर्व थी ना, अब सेकंड जनरेशन थ्री अवन्या है।
कर्व थी जनरेशन थ्री अविन अवन्या अवन्या इनोवेशन को बोलते हैं। और सबसे मज़ेदार बात इन्होंने वो नोट करवाई जो आगे उसकी लाइट्स पे टी बना हुआ है ना, टाटा का टी, थोड़ा सा उन्होंने उसको लंबा कर दिया है, उसमें जो एलईडी लाइट जलती है और फिर वो नीचे ग्रिल तक जाती है वो लाइट, वो बड़ी प्यारी लग रही।
इनोवेशन। हम्म। अच्छा, अंदर से ना बड़े मज़े की उसकी सीट्स बनी हुई हैं, बेज और ब्राउन कलर का अंदर से।
सीट्स भी फिर हाँ स्टीयरिंग के ऊपर ही जो एक डिस्प्ले दिया हुआ है वो एक नई चीज़ है। और बाकी आ, जो आगे मिरर है उस पर डिस्प्ले है,
डोर हैंडल्स भी नहीं है ना, सेंसर होगा।
डोर हैंडल्स नहीं है और कोई सेंसर वाला होगा। और उसके अलावा 500 से 550 किलोमीटर तक इसकी रेंज है जो कि इम्प्रेसिव है।
हम्म।
एंड
पूरी गाड़ी में जो साउंड क्या था, साउंड बार्स भी लगे हुए हैं।
साउंड बार्स लगे हुए हैं हर दरवाजे पे। और बाकी ये कि अभी तो कॉन्सेप्ट कार है, अलॉयज़ बहुत प्यारे थे, ओवरऑल कार बहुत प्यारी लुक दे रही है, चाहे वो बैक से हो, फ्रंट से हो, साइड से हो।
हम्म। व्हील्स।
हाँ, और ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी अच्छी बताई जा रही है, एसयूवी बताई जा रही है। और
अच्छा, मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी उसकी मज़े की कि डोर्स डिफरेंट तरह से खुलते हैं,
हाँ, एक डोर अगला तो उसी तरह नॉर्मली खुलता है, पिछले वाला जो है उस तरफ जाके खुलता है।
पीछे वाला दूसरी तरह से। हाँ।
तो टाटा वाले नई इनोवेशन ला रहे हैं, नए कॉन्सेप्ट्स ला रहे हैं। मतलब एक अच्छी बात है कि वो अपने मुल्क के लिए सोच रहे हैं, बजाय कि लोग, मैं तो कहता हूँ टेस्ला के बारे में आप क्यों सोचते हैं जब टाटा आपके पास है।
हम्म।
बट
और दूसरा ये कि दो साल हैं अभी इसको।
हाँ, अभी 2025 में आएगी, तीन साल बाद, और कॉन्सेप्ट कार है। दूसरा ये कि आ, सुनने में आया है कि टेस्ला से भी बात चल रही है India की कि टेस्ला आए जल्द वहाँ पर, तो मतलब है कि काफ़ी आगे आ, जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री India की वो भी बहुत आगे है।
जा चुका है।
और 25 से 27 लाख रुपए इसकी प्राइस बताई जा रही है, जिसको अगर आप पाकिस्तान में ला के कन्वर्ट करें तो 55 लाख प्लस 60 लाख प्लस जाती है।
एटी टू नाइन हो सकता है, लेकिन जब तक ये आए तो डबल हो जाए।
हाँ, तो M G Z S E V या हुंडई कोना जो है वो तो चलती हैं ऑलरेडी वहाँ पर, बड़ी अच्छी जा रही हैं।
लेकिन आगे आगे अब जो एक टाइम आ रहा है वो सारा ईवीएस का होगा।
ईवीज़ का होगा, कंपटीशन हो जाएगा काफ़ी और शायद प्राइसेस फिर नीचे आ जाएं।
हाँ।
और आप बताएं आपको ईवीज़ में कितना इंटरेस्ट है और कितना अच्छा लगता है कि आपकी अपनी मेड इन India कार्स जब आपके रोडों पे आप चलते हुए देखते हैं तो कितना प्राउड फील होता है, हमें ज़रूर बताइएगा।
हम्म।
तो हमने कहा हमें इस पर्टिकुलर कार का जो वीडियो है उसको मिस नहीं करनी चाहिए। reaction अगर आपको अच्छा लगा तो
So I wanted to like, share and subscribe my vlog channel, जाके like, share and subscribe करो, Instagram फॉलो कर लो for latest photos and updates के लिए।
इसी तरह हम लोग नए नए reactions लेके आते रहेंगे। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।
अल्लाह हाफ़िज़।
अल्लाह।